हम कृषि सुधार कानून लेकर आए थे, कुछ लोगों को रास नहीं आया, लेकिन वो सत्तर वर्षों की आजादी के बाद एक बड़ा रिफॉर्म था जो narendra modi जी के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा था। लेकिन सरकार निराश नहीं है, हम एक कदम पीछे हटे हैं, आगे फिर बढ़ेंगे।
देश के कृषि मंत्री श्री नरेंद्र तोमर जी ने तीन महत्वपूर्ण बातें कही महाराष्ट्र में। पहली, नरेंद्र तोमर जी के मुताबिक कृषि विरोधी तीनों काले कानून प्रोग्रेसिव यानी प्रगतिशील कानून थे, रिफॉर्मिस्ट यानी तरमीम लाने वाले बड़े तरक्की पसंद कानून थे। माफ कीजिए modi जी और तोमर साहब, अगर ये इतने अच्छे कानून थे तो आपने माफी मांगकर वापस क्यों लिए थे? नरेंद्र तोमर जी ने दूसरी बात जो ये कही कि ये कानून कई लोगों को हजम नहीं हुए। किसान संगठनों और देश के बासठ करोड़ किसानों पर कटाक्ष करते हुए देश के कृषि मंत्री ने कहा कि ये काले कानून किसान कुछ लोगों को रास नहीं आए। और तीसरी बात उन्होंने जो कही, देश के कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर जी ने कहा कि modi सरकार एक कदम पीछे हटी है, स्वाभाविक तौर से चुनाव की हार को देखकर, और वो कदम दोबारा बढ़ाएंगे, यानी ये काले कानून पांच राज्यों के चुनाव के बाद वापस लेकर आएंगे। देश के किसानों और देश के, अ, एक सौ चालीस करोड़ लोगों की ओर से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संकल्प है कि modi सरकार की इस झूठ फूट और लूट की राजनीति को, किसान विरोधी चेहरे को, पूंजीपतियों के दबाव में दोबारा काले कानून वापस लाने की साजिश को हम पूरी तरह से फेल और विफल कर देंगे।